उदर करनाटक में पेंड्राइब के लड़ाई छिड़ गई है। करनाटक में सत्ता में आने से ठीक एक महीने बाद भ्रस्टाचार विरोधी मुद्दे पर सवार होकर कॉंग्रेस खुद को अब विपाक्षुद्वारा भ्रस्टाचार के आरोपों से घेरी हुई पा रही है JDS नेता और पूर्व CM HD कुमार स्वामी ने विधान सभा के बाहर एक पेंड्राइब दिखाते हुए ये दावा किया कि मौझूदा काबिनेट का एक मंत्री ट्रांसफर घोटाले में शामिल है। उन्होंने यहां तक कहा कि वो सही समय आने पर सबूत जारी करेंगे। सब्सक्राइब देगाए तक करेंगे। And one like Mr. Kumar Swamin, who has been the chief minister of the state and the responsible citizen of the country, has some incriminating evidence as he says, then why is he keeping it to himself. वह वात्व एड़ वान्टुटू रड़ी प्रेवली देडिया। अर ले अर्शा करेंड कर्षा कारें। to actually put out all of the audio clips on that pen drive in front of the entire assembly